Hello students, welcome back once again. आज की इस वीडियो में हम डिस्कस कर रहे हैं चैप्टर the living world, और जो हमारा टॉपिक आज का यहाँ पे रहेगा वो होगा reproduction. जैसा कि आप लोगों को याद होगा, हमने लास्ट वीडियो में पढ़ा था कि जो ग्रोथ है उसके बारे में, है ना। हम एक्चुअली में पढ़ रहे थे कि जो लिविंग ऑर्गेनिजम्स होते हैं उनके जनरल कैरेक्टरिस्टिक्स के बारे में। तो हमने जो ग्रोथ है वो उस कैरेक्टरिस्टिक के बारे में हमने लास्ट वीडियो में डिस्कस कर चुका है, और इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे second characteristic of living organism, that is reproduction के बारे में। ठीक है, तो सबसे पहली चीज़ आपको reproduction के बारे में पता होना चाहिए कि reproduction is a fundamental characteristics of all living organism. ठीक है, फंडामेंटल कैरेक्टरिस्टिक है ये सभी लिविंग ऑर्गेनिज्म की, राइट। अब reproduction को अगर डिफाइन करना हो तो आप उसे कैसे डिफाइन करेंगे? So reproduction is basically defined as it is a biological process of biological process of self perpetuation. क्या बोला जाता है reproduction को? Biological process of self perpetuation. और यहाँ पे जो सेल्फ परपेचुएशन है उसका मतलब क्या होता है? सेल्फ मल्टीप्लिकेशन, राइट। तो हम क्या बोल सकते हैं? Reproduction is a process of self multiplication. ठीक है, दूसरे फॉर्म में हम reproduction को ऐसे भी बोलते हैं कि reproduction is also referred as multiplication in the number of organisms. ठीक है, नंबर ऑफ ऑर्गेनिजम्स बढ़ेंगे तो वो किसकी वजह से बढ़ेंगे? reproduction की वजह से। तो reproduction is also defined as multiplication in the number of organisms और simply increase in number of organisms. ठीक है, अब हम देखेंगे कि जो reproduction है वो कितने तरह का होता है। तो देखो, reproduction आप सभी को पता है दो तरह का होता है। First one is asexual reproduction और सेकंड कैटेगरी होती है sexual reproduction. ठीक है, दो तरह के होते हैं, एक एसेक्सुअल और दूसरा sexual reproduction. अब हम डिफरेंसेस के फॉर्म में यहाँ पे दोनों जो reproduction है उनको डिस्कस करेंगे। सो, सबसे पहले asexual reproduction आप सबको पता है ये कैसा होता है। It is simple, quick and rapid mode of division. कैसा होगा? फास्ट होगा, रैपिड मोड ऑफ डिवीजन। ठीक है, वेयर एज जो sexual reproduction होता है वो कैसा होता है? स्लो, इलेबोरेट, ठीक है, एंड कॉम्प्लेक्स। जिस तरह से एसेक्सुअल सिंपल था, ये कैसा होगा, कॉम्प्लेक्स, ठीक है। तो यहाँ पे एसेक्सुअल reproduction और सेक्सुअल के आपने कैरेक्टरिस्टिक देख लिए हैं एक एक। अब सेकंड कैरेक्टरिस्टिक पे आते हैं कि जो एसेक्सुअल reproduction है ना ही उसमें गैमेटोजेनेसिस, मतलब गैमेटोजेनेसिस जो है वो हो भी सकती है, नहीं भी हो सकती है, बट उसमें गैमीट्स का फ्यूजन नहीं होगा, मतलब कि सेम गैमी वहाँ पे कभी भी नहीं होती है। तो मैं यहाँ पे आप, आपको दो टर्म्स बता रही हूँ, एक है गैमेटोजेनेसिस और दूसरा है सिंगैमी। देखो गैमेटोजेनेसिस क्या होता है, gametogenesis simply is formation of gametes, formation of gametes. Gametes आपको पता है, ठीक है, जो हमारे reproduction में जो सेक्स ऑर्गन्स हैं वो गैमीट्स प्रोड्यूस करते हैं, वही आप आपस में फ्यूज़ करती है और तब reproduction होता है, ठीक है। तो जो एसेक्सुअल reproduction है उसमें gametogenesis that is formation of gametes, ये हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता, ठीक है। तो मे और may not be there, ठीक है। बट जो सिंगैमी है, सिंगैमी क्या होता है, syngamy is fusion of gametes, fusion of gametes को हम बोलते हैं सिंगैमी। तो जो, अ, गैमीट्स का फ्यूजन है वो एसेक्सुअल reproduction में कभी भी नहीं होगा, वो हमेशा क्या होगा, एब्सेंट। इसका मतलब ये है कि एसेक्सुअल reproduction में गैमीट्स बनेंगे या नहीं बनेंगे, ये कंडीशन हो सकती है कि गैमीट्स बने या ना भी बने, बट गैमीट्स का फ्यूजन कभी भी नहीं होगा, ठीक है। Syngamy is always absent. जबकि जो आपके sexual reproduction है उसमें gametogenesis that is formation of gametes भी होता है वहाँ पे और सिंगैमी भी है, इसीलिए हम उसको सेक्सुअल मोड बोलते हैं। इसका मतलब वहाँ पे गैमीट्स का फ्यूजन भी होता है, ठीक है, दोनों चीज़ें होती हैं। नेक्स्ट डिफरेंस पर आते हैं हम यहाँ पर कि जो एसेक्सुअल reproduction है वो माइटोसिस ही इन्वॉल्व करता है। मेनली उसमें कौन सा डिवीजन इन्वॉल्व होता है, माइटोसिस is involve. Mitosis आपको पता है इक्वेशनल डिवीजन होता है, और जो sexual reproduction है इसमें मियोसिस इन्वॉल्व होता है, ठीक है, meiosis is involve, right. Next difference पे आते हैं जो माइटोसिस और मियोसिस से रिलेटेड है, मतलब कि टाइप ऑफ सेल डिवीजन से रिलेटेड है। देखो माइटोसिस होता है इक्वेशनल डिवीजन, क्योंकि यहाँ पे जो नंबर ऑफ क्रोमोसोम है वो सेम रहते हैं, और मियोसिस होता है reductional division because number of chromosome reduces to half. ये सब आप पढ़ोगे सेल और जो, जो आपका चैप्टर है cell cycle and cell division, उसके अंदर ये आता है, ठीक है, आगे हम वो सब पढ़ेंगे। तो आपको पता है कि जो माइटोसिस है, माइटोसिस की वजह से कभी भी वेरिएशन नहीं आती, वेरिएशंस हमेशा मियोसिस की वजह से आती है, ठीक है। तो जो एसेक्सुअल में नेक्स्ट पॉइंट हम यहाँ पे बता सकते हैं वो ये है कि यहाँ पे जो वेरिएशंस हैं प्रोजनी में और डॉटर में और आपके पेरेंट के बीच में वो नहीं होंगी, जबकि sexual reproduction में हमेशा वेरिएशंस प्रेजेंट होती है। ठीक है, और वेरिएशंस किसका रिजल्ट है? Variation is a result of meiosis only. ठीक है, तो यहाँ मियोसिस हो नहीं रहा तो इसलिए वहाँ वेरिएशंस नहीं है। जहाँ पर मियोसिस होगा वहीं पर वेरिएशन आएगी। आप देखते हो जो asexual reproduction होता है जैसे बैक्टीरिया में, अमीबा में, तो जो डॉटर्स बन के आती है वो बिल्कुल आइडेंटिकल होती है पेरेंट्स से, है ना, इसीलिए हम उन्हें क्लोन्स बोलते हैं। जबकि sexual reproduction में ऐसा नहीं होता। sexual reproduction में जो डॉटर सेल्स हैं they are not identical to that of parent cell. ठीक है, तो ये बेसिकली क्या हो गया, ये वेरिएशन का पार्ट हो गया। जो डिफरेंसेस होंगे यहाँ पे डॉटर सेल और पेरेंट सेल में, उसी को हम क्या बोलते हैं, वेरिएशंस। ठीक है, तो ये तो आपने यहाँ पे देख लिया कि दो तरह की reproduction है। अब हम जो है यहाँ पे बोलते हैं कि जो reproduction है it is not a defining property of living organism. हमने लास्ट वीडियो में ये पढ़ा था कि reproduction को डिफाइनिंग प्रॉपर्टी नहीं बोला जाता, ऐसा क्यों है? ठीक है, तो उसका मैं आपको एग्जाम्पल्स बताऊंगी कि हम reproduction को डिफाइनिंग प्रॉपर्टी क्यों नहीं बोलते हैं। सो, यहाँ पे देखिए जो reproduction है it is not a defining property, it is not a defining property of living organisms. हमने उस लास्ट वीडियो में पढ़ा था कि जो डिफाइनिंग प्रॉपर्टी होती है वो वो होती है जिसकी कोई एक्सेप्शंस ना हो, बट reproduction में कुछ एक्सेप्शंस हैं यहाँ पे। ठीक है, एक्सेप्शंस ये हैं कि there are certain organisms, certain living organisms हैं कुछ ऐसे जो कि रिप्रोड्यूस नहीं कर सकते, दैट कैन नॉट रिप्रोड्यूस। ठीक है, फॉर एग्जाम्पल्स कौन कौन से वो ऑर्गेनिजम्स हैं? First one is mule. Mule आपको पता होगा, mule is a hybrid of horse and donkey. ठीक है, तो mule जो है वो रिप्रोड्यूस नहीं कर सकता। ठीक है, सेकंड हो गया यहाँ पे worker bee, right. Third example है इनफर्टाइल कपल्स। ठीक है, तो ये जो सारे ऑर्गेनिजम्स हैं ये रिप्रोड्यूस नहीं कर सकते, इनमें reproduction नहीं होता। तो ऐसे ऑर्गेनिजम्स को जो रिप्रोड्यूस नहीं कर सकते they are known as sterile organisms. ठीक है, और जो रिप्रोड्यूस कर सकते हैं उनको हम क्या बोलते हैं, फर्टाइल ऑर्गेनिजम्स। ठीक है, तो इसीलिए यहाँ पे देखो ये बोला गया है कि reproduction एक फंडामेंटल कैरेक्टरिस्टिक तो है लिविंग ऑर्गेनिज्म की, but it is not a defining property because कुछ ऐसे लिविंग ऑर्गेनिजम्स भी हैं जो रिप्रोड्यूस नहीं करते। ठीक है, तो इसी वजह से reproduction जो है एक डिफाइनिंग प्रॉपर्टी नहीं कहलाई जाती। क्लियर?
अब reproduction के बारे में कुछ, जैसे एसेक्सुअल में कुछ मोड्स आ जाते हैं, budding, फिजन, regeneration, वो सारे मोड्स हम अपनी नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे। Thank you so much for watching.